सत्नरायन पूजा का नाम हम लोग नहीं जानते थे हम लोग पट्रोला में सत्नरायन पूजा होकी है नवस्कार डीटीवी भारत में आपका स्वागत है मैं हूँ पूजा वर्मा दरसल राजनीती में धार्मिक मुद्दों को लेकर राजनीती करना बेहद आम हो गया है आम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपने अक्सर सुना होगा कि भगवान को लेकर और धार्मिक आस्थाओं को ठेश पहुचाने के लिए कई सारी बेतु के बयान कई सारी राजनितिक पार्टियों की तरफ से कई सारी राजनितिक हस्तियों की तरफ से सामने आते रहती हैं और आज हम इस मुद्दे पर इसे लिए बात कर रहे हैं क्योंकि एक और बेतु का बयान सामने आया है हम प्रमुक जीतन राम मांजी ने एक बड़ा और बेतुका बयान दिया है हाला कि जीतन राम मांजी की तरफ से भगवान राम को लेकर भी पहले बयान दिये गए थे उन्होंने कहा था कि राम की अस्तित्व को वो नहीं जानते, राम को वो नहीं मानते और एक बार फिर से जीतन राम मांजी ने एक बड़ा बयान दिया है बड़ा बयान तमाम पंडितों को लेकर फिर से हिंदूों की आस्थाओं को ठेश पहुचाने वाला बयान जीतन राम माजी की तरब से सामने आया है जीतन राम माजी ने बयान दिया है और उस बयान में उनोंने आपत्ति जनक शब्दों का इस्तेमाल किया है या यू कहें गालियों का इस्तमाल किया है सबसे पहले आपको वो बयान सुनाते हैं उसके बाद आपको पूरी बात समझाते हैं तो जीतन रामांजी का आपने वो बयान सुना जिसमें उन्होंने पंडितों को लेकर अभध्र बाते कहीं सब्तिन आरायन पूजा को लेकर गलत बाते कहीं गलत इसलिए कह रहे हैं धार्मिक आस्थाओं को चोट पहुचाना हिंदूओं की पूजा उनकी परंपरा को चोट पहुचाना ये कही न कहीं दुर्भाग्यपूर्ण है और ऐसी राजनीती होनी नहीं चाहिए जीतन राम मांजी की बात करें तो बयान उनकी तरफ से सामने पहले भी ऐसे आये थे और उस वक्त भी जब मांजी से बातशीत की गई थी तो उन्होंने कहा था कि वो राम को नहीं मानते हलाकि वो लोगों को पूजा करने से मना नहीं करते हैं और ये जो जूदा बयान उन्होंने दिया है ये जो बयान हमने आपको सुनाया है उस बयान में मा झी ने पंडितों पर अब शब्द का प्रियोग किया पंडितों को गालिया दी उन्होने कहा कि वो घर आते हैं, दक्षिना मांगते हैं, भूचर नहीं करते और जो शब्द का उन्होंने इस्तमाल किया है वो शब्द हम आपको बता भी नहीं सकते बोल भी नहीं सकते क्योंकि वो आपत्य जनक शब्द हैं वो गालिया हैं और उसका इस्तमाल करना बेहत गलत है लेकिन सत्य नारायन भगवान के उपर भी उन्होंने टिपणी की उसकी पूजा को लेकर उन्होंने टिपणी की है तो देखिए धार्मिक आस्थाओं को ठेस पहुँचा कर राजनीती मजबूत करना अपनी चार लोगों के बीच और अपनी जनताओं के सामने लोगों के सामने आप इस तरीके से बेतु का बयान देते हैं तो उसका कोई अर्थ नहीं निकलता लेकिन हाँ सुर्खियों में बने रहने का मुझे लगता है जीतन राम मांजी को आजकल ज्यादा सौख हो रहा है और तब ही यही वो वज़ा है और तब ही लगातार उनके उपर जब हम कहें जब उन्होंने ऐसा बयान दिया था तो लगातार सत्ता पक्ष उनके अपने ने लेकिन देखिए अब एक बार फिर से पंडितों को लेकर सत्त नारायन भगवान की पूजा को लेकर उन्होंने ये बड़ा बयान दे दिया है और यह बयानों का दौर उनकी तरफ से जारी है सियासत की बीच सत्ता के बीच धार्मिक आस्थाओं को ठेस पहुचाना ये बहत गलत है भारत एक धर्म निर्पेक्ष देश है यहाँ पर हर धर्म को सम्मान है हर जाती को सम्मान है और हर भासाओं का सम्मान है ऐसे में एक उचे पायदान पर बैठ कर एक राजनितिक ग्योकर एक पार्टी के प्रमुक होकर जब आप ऐसा बयान देते हैं तो ये दर्शात कि आपकी पार्टी की विचार धारा क्या है हाला कि आप एक नीजी वयान अपनी तरब से दे रहे हैं लेकिन ये आपकी पार्टी की व्यक्तित्व को दर्शाता है आपके व्यक्तित्व को दर्शाता है कि आखिर आप क्यूं ऐसे बेतु के बयान दे रहे हैं और एक बार फिर से हिंदू को ठेश पहुंचाने वाला बयान जीतन राम मान जी के तरफ से सामने आया वो बयान भी हमने आपको सनाया मुझे लगता है इस बयान को सुनने के बाद फिर से और ये देखने को मिलेगा कि सत्ता पक्ष भी अब इस बयान के बाद हमलावर होगा लेकिन कितना हमला वार किया जाता है फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही देखते रहे है डी टीवी भारत नमस्कार